हेलो फ्रेंड्स, आज की बिजी लाइफ में किसी के पास भी समय नहीं है कि वो अपनी हेल्थ के बारे में सोच सके। कोई भी प्रॉब्लम यदि हो जाती है तो शुरुआत में हम अपने घर पर रखी हुई दवाइयाँ ही लेने लगते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर से कंसल्ट किए दवाई खाना आपकी किडनी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। बॉडी के बाकी इम्पोर्टेंट पार्ट की तरह से ही किडनी भी हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। लाइफ में ज़्यादा काम होने के कारण प्रॉपर नींद न लेना, ये भी किडनी को डैमेज करने का एक इनडायरेक्ट कारण बनता है। इसीलिए अपने आप को हेल्दी रखने के लिए आप कम से कम सात घंटे की नींद ज़रूर लें। यदि आप ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक पीने के शौकीन हैं तो अब आप सावधान हो जाइए और इस आदत को बदल डालिए, क्योंकि ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक भी आपकी किडनी को ख़राब कर सकता है। अल्कोहल के बारे में तो जानते ही हैं आप, ये किडनी के साथ साथ लिवर को भी ख़राब करता है, इसलिए इस आदत को तुरंत बदल डालिए। स्मोकिंग भी किडनी को ख़राब कर सकती है, क्योंकि स्मोकिंग करने से बॉडी में टॉक्सिन जमा हो जाते हैं और ये टॉक्सिन किडनी पर प्रेशर बनाकर उसे डैमेज कर सकते हैं। नॉन वेज वैसे तो प्रोटीन रिच होता है, बॉडी में प्रोटीन ज़्यादा बढ़ने से बॉडी के मेटाबॉलिज्म सिस्टम पर प्रेशर आ सकता है। इसी कारण से किडनी में स्टोन की प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, किडनी को हेल्दी रखने के लिए आप एक्सेस प्रोटीन लेने से बचें। टेस्टी खाना होने पर यदि आप अक्सर ओवर ईटिंग करते हैं तो इससे न केवल आपकी बॉडी में फैट बढ़ेगा, इससे किडनी पर भी एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ेगा। यदि आप खाने में नमक ज़्यादा लेते हैं तो इससे आपका बीपी बढ़ेगा, जिसका सीधा प्रभाव आपकी किडनी पर पड़ेगा। कई बार लोग काम में बिजी रहने के कारण यूरिन को काफ़ी देर तक रोके रहते हैं। यूरिन को रोकने से ब्लैडर फुल हो जाता है और यूरिन ऊपर किडनी की तरफ आने लगता है। इसी कारण से यूरिन में जो बैक्टीरिया होते हैं वो किडनी को इन्फेक्टेड कर देते हैं। किडनी फेलियर का ये भी कारण हो सकता है। फ्रेंड्स, ये बातें देखने में छोटी-छोटी हैं, लेकिन आपके हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। आप इन पर ध्यान देकर अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं।